Hello and welcome to our channel Banking Mentors. मेरा नाम है हिमांशी और आप मेरे साथ यहाँ Current Affairs की सीरीज़ को डिस्कस करेंगे। ये जो हमारी सीरीज़ है ये हफ्ते में तीन दिन आती है, ट्यूसडे, थर्सडे और सैटरडे। मोटिव ये होता है कि हफ्ते भर की जो न्यूज़ है उन्हें हम तीन सेशंस में ख़त्म करें। ओके, इसलिए क्योंकि ये तीन दिन आता है तो हम कोशिश करते हैं कि पर सेशन करीब थर्टी टू फोर्टी क्वेश्चंस हम कवर अप करें। ऑल्सो अगर आप चाहें तो इस सेशन की पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं from the given Telegram channel. So let us have a quick look on the schedule that has been that is being followed by our channel. English और क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड आपके डिस्कस की जाएंगी on Monday, Wednesday and Friday 9 AM and 9 PM. Reasoning and general awareness will be followed on Tuesday, Thursdays and Saturdays on 9 AM and 9 PM. So as we all know, हमारी जो न्यूज़ है वो सेक्शन वाइज हम कवर अप करते हैं। So with that let's start today's session. सबसे पहला हमारा सेक्शन है नेशनल न्यूज़ का और सबसे पहली क्वेश्चन हमारे पास है about which institute will be providing the world's first ever online BSc degree in programming and data science. तो दुनिया की ऐसी पहली ऑनलाइन डिग्री दी जा रही है BSc degree on programming and data science. आपको बताने कि इनमें से ये डिग्री किनके द्वारा दी जा रही है। So it is given by IIT Madras. तो जैसे कि हम यहाँ देख रहे हैं, it is the world's first ever online degree. देखिए यहाँ पे हम क्या बात कर रहे हैं फर्स्ट की, तो लास्ट टाइम भी मैंने डिस्कस किया था कि जो फर्स्ट होते हैं they are very very important. तो हमारे जो यूनियन मिनिस्टर है for HRD of HRD mister Ramesh Nishank Pokhriyal, उनके द्वारा जो है ये डिग्री लॉन्च की गई है। This is about BSc degree in programming and data science. तो डेटा साइंस की डिग्री है। ओके, आईआईटी मद्रास की बात करें तो इसे जो है रिसेंटली एनआईआरएफ रैंकिंग में सबसे अच्छी रैंक दी गई थी, नंबर वन रैंक किया था इस इंस्टीट्यूट ने। ये जो प्रोग्राम है हमारा, this is available to anyone जिन्होंने क्लास ट्वेल्थ पास की है इंग्लिश सब्जेक्ट के साथ, जिनके पास टेंथ लेवल का मैथ्स उन्हें आता है और जो है किसी तरीके के यूजी प्रोग्राम या फिर अंडर ग्रेजुएट कोर्स जो है वो कर रहे हैं। सो these people जिन्होंने ये ये एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया फुलफिल करते हैं उनके लिए जो है ये डिग्री अवेलेबल है। ओके, तो हमने देखा about the world's first ever BSc degree in programming and data science. अगला सवाल यहाँ पूछा जा रहा है कि जो हमारे प्राइम मिनिस्टर हैं मिस्टर नरेंद्र मोदी, इन्होंने रिसेंटली अनाउंस किया कि free food grains free food grains जो है आपको प्रोवाइड किए जाएंगे फॉर फाइव मोर मंथ्स। आपको बताना है कि ये जो एक्सटेंशन है ये किस स्कीम के अंदर दिया गया है। तो it is been done under the Pradhan Mantri Garib Kalyan Anna Yojana. Pradhan Mantri Garib Kalyan Anna Yojana. Okay, तो अंडर this scheme जो है पांच महीने के लिए ये जो फ्री फूड ग्रेन्स प्रोवाइड किए जा रहे हैं उसे और पांच महीनों के लिए एक्सटेंड कर दिया गया है। अगर मंथ वाइज पूछा जाए तो नवंबर 2020 तक इस स्कीम को जो है एक्सटेंड कर दिया गया है।
अगला यहाँ सवाल है about Indian Oil Corporation. Indian Oil Corporation is about to set up a new technology development centre, यानी कि एक तरीके का आर एन डी सेंटर ये जो है सेटअप करने वाले हैं। And this will be focusing on clean, on clean and alternative energy solutions. आपको बताना है कि ये किस सिटी में इसे जो है सेटअप करने वाले हैं। तो ये सेटअप होने वाला है इन फरीदाबाद। फरीदाबाद में ये जो कैंपस होगा ये आईओसी का सेकेंड आर एन डी कैंपस होने वाला है। देखिए फरीदाबाद में ही इन्होंने एक और कैंपस बनाया था और उसी के साथ ये एडजेसेंट दूसरा अपना आर एन डी कैंपस खोल रहे हैं। ओके, तो इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन के द्वारा जो है इस तरीके का आर एन डी कैंपस खोला जा रहा है in Faridabad. Indian Oil Corporation की बात करें तो ये एक इंडियन पीएसयू है जिसके चेयरमैन है मिस्टर संजीव सिंह। लास्ट जब हमने आईओसी की बात की थी लास्ट क्लास में, तब हमने देखा था कि इनके द्वारा एक बैटरी स्वैप फैसिलिटी को जो है इनॉग्रेट किया जा रहा है इन चंडीगढ़, चंडीगढ़ के आउटलेट में। ओके, तो बैटरी स्वैप और ये हमने देखा about this R and D campus. अगला आपसे सवाल पूछा जा रहा है अबाउट अ बुक। तो this book is about poems और इस बुक का नाम है the Yogini poems love and life. आपको बताना है कि ये जो बुक है ये किसके द्वारा लिखी गई है। तो ये बुक लिखी गई है बाय अद्याशा दास। ठीक है, तो हम बात कर रहे हैं एक बुक का नाम जिसका नाम है Yogini poems love and life. This is written by a well known poet from Odisha, Adyasha Das. So this is the book we are talking about and doctor Adyasha Das के द्वारा जो है ये बुक लिखी जा रही है। ऑल्सो काफी सारी रिसेंट बुक्स जो है, अ, रिलीज की जा चुकी है, तो उन्हें एक बार हम रिवाइज कर लेते हैं। पहली है about the legend of Suhel Dev, इसे लिखा गया है बाय अमीश त्रिपाठी। सेकेंड है a burning novel by Megha Majumdar. Klara and the sun by Kazuo Ishiguro. One year of Modi 2.0, ये एक बुक नहीं है बल्कि एक ई बुकलेट है, इसे रिलीज किया गया था by the information and broadcasting ministry. Next है इकाबॉग, ये रिलीज की जा रही है by J K Rowling, very important. Hop on my adventures on boats, trains and planes, this is written by Ruskin Bond. Wuhan diary by Fang Fang. Finding freedom, this book is on Prince Harry and Meghan Markle और ये लिखी गई है by Omid Scobie and Carolyn Duran. Behind the mask by Muhammad Abdul Manan. Shuttling to the top by, uh, B, uh, by V Krishnaswamy and this book is about PV Sindhu. Last is The Art of a Deal. This is, uh, written by Mary Jordan and this book is about Melania Trump. Okay, so the books that we are revising here is very very important क्योंकि बुक्स के सेक्शन से आपसे काफी ज्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ओके, तो बैंकिंग के एग्जाम में हमारे लिए बुक्स और ये ऑथर्स बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो नेशनल न्यूज के सेक्शन में आखिरी सवाल है about how many Chinese apps have been recently banned by the ministry of information and broadcasting. तो हमारी जो मिनिस्ट्री है इनके द्वारा 59 चाइनीज ऐप्स को रिसेंटली बैन किया गया है। This has been done under the information and technology act 2000। ठीक है, तो इस एक्ट के अंदर जो है इस, इस बैन को किया गया है ऑफ द चाइनीज ऐप्स।
तो इसी तरीके का एक स्टेप लिया गया है by the US Federal Communications Commission. इनके द्वारा दो चाइनीज कंपनीज हुआवे और ZTE and ZTE को टैग किया गया है as the national security threats. तो यूएस की गवर्नमेंट भी इसी तरीके के कुछ स्टेप्स ले रही है। ओके, तो यहाँ हमने देखा कि 59 ऐप्स को बैन किया गया है by India. So this was the last question from this section. Next we are discussing about the obituaries. इसमें एक ही हमारा क्वेश्चन है about Geeta Nagabhushan. Geeta Nagabhushan she recently passed away. आपको बताना है कि ये किस स्टेट को बिलोंग करती है। तो she belong to Karnataka. Okay, we are talking about the Kannada writer Geeta Nagabhushan. यहाँ पे अगर सवाल पूछा जाता कि Geeta Nagabhushan she recently passed away, she was a famous who, तो she was a famous writer. You have to remember this that she was a writer. Okay, she has also served as the chairperson for Karnataka Sahitya Academy and she also chaired the 76th Akhil Bharat Kannada Sahitya Sammelan. So जैसे कि हम देख रहे हैं, she was a very renowned writer and she recently passed away. Okay, तो ये हमने देखा about the obituary. Next हम देख रहे हैं हमारे स्पोर्ट्स सेक्शन में। स्पोर्ट्स पे हमसे क्वेश्चन पूछ रहे हैं कि जो हमारे स्पोर्ट्स मिनिस्टर हैं मिस्टर किरण रिजिजू, इनके द्वारा एक ऐप को जो है लॉन्च किया गया है फॉर आवर एथलीट्स। आपको बताना है कि इस ऐप का नाम क्या है। So this app's name is NADA. NADA यानी कि फुल फॉर्म है इसका National Anti Doping Agency's first mobile app. Mister Kiren Rijiju, जैसे कि मैंने कहा, ये हमारे स्पोर्ट्स मिनिस्टर हैं। ओके, तो इनके द्वारा इस ऐप को लॉन्च किया गया है। देखिए, काफी ज्यादा हम न्यूज देखते हैं जहां पे हम डोपिंग के केसेस के बारे में बात करते हैं। ठीक है, तो एथलीट्स को काफी ज्यादा डोपिंग करते हुए पाया जाता है और उस वजह से इन्हें जो है बैन किया जाता है बाय नाडा, दिस ऑर्गेनाइजेशन। तो इसी चीज से रिलेटेड कम्युनिकेशन एस्टैब्लिश करने के लिए between the NADA and between the athletes इस तरीके का जो है ऐप लॉन्च किया गया है। ओके, तो ये एक तरीके का वन स्टॉप गाइड होगा for all the anti doping and medication related information. National anti doping agency की हम बात कर रहे हैं तो इस बॉडी को एस्टैब्लिश किया गया था 2005 में। ये हेडक्वार्टर है न्यू दिल्ली में और इसके चेयरमैन हमारे स्पोर्ट्स मिनिस्टर होते हैं। ओके, तो सिंपली हमें याद रखना है NADA app by this minister. अगला सवाल पूछ रहे हैं कि Mario Gomez, Mario Gomez he has recently announced his retirement from which sport. तो इन्होंने रिसेंटली रिटायरमेंट अनाउंस किया है from football. Mister Mario Gomez, इनकी बात करें तो अगर आपसे सवाल पूछा जाए कि ये किस कंट्री को बिलोंग करते हैं तो he was a former Germany footballer, Germany को बिलोंग करते थे and he has recently announced his retirement. इन्होंने बुंदेसलीगा टाइटल भी जीता है 2007 में। He has also won the Champions League in Bayern trebles winning season in 2013। तो ये जो है काफी इंपॉर्टेंट एक नाम रह चुके हैं इन दी फुटबॉल फील्ड और जैसे कि हम देख रहे हैं he has recently announced his retirement.
तो स्पोर्ट्स सेक्शन से हमारा आखिरी सवाल है that who has been included in the International Cricket Council's elite panel of umpires. तो इस पैनल में रिसेंटली इंक्लूड किया गया है मिस्टर नितिन मेनन को। अगर आपसे सवाल पूछा जाए कि नितिन मेनन की, नितिन मेनन किस कंट्री को बिलोंग करते हैं, तो he is an Indian. India के नितिन मेनन को इंक्लूड किया गया है in the International Cricket Council's elite panel of umpires, ठीक है, and he has been included for 2020 and 21 के सेशन के लिए। He will be replacing England's Nigel Llong. Also that he is the third Indian umpire, third Indian umpire to be chosen in the elite panel of umpires. हम यहाँ बात कर रहे हैं आईसीसी यानी इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल की। तो इस बॉडी को फॉर्म किया गया था 1909 में। ये हेडक्वार्टर हमारी है दुबई में और करंटली इसके जो चेयरमैन है वो है मिस्टर शशांक मनोहर, मिस्टर शशांक मनोहर, और सीईओ इसके है मिस्टर मनु साहनी। ओके, तो ये हमने देखा अबाउट आईसीसी। इसी के साथ हमारा स्पोर्ट्स सेक्शन यही खत्म हुआ। अब हम देख रहे हैं स्टेट की न्यूज। तो इसमें आपसे सवाल पूछा जा रहा है अबाउट अ सिटी, ठीक है। तो यहाँ पे सवाल पूछ रहे हैं कि ऐसी कौन सी सिटी है जिन्होंने अपने 1000 गवर्नमेंट स्कूल्स में रेन वाटर हार्वेस्टिंग प्रोजेक्ट को जो है सक्सेसफुली इंप्लीमेंट कर दिया है, और ये इंडिया की पहली डिस्ट्रिक्ट है। तो अगेन अ फर्स्ट, तो आपको इसका आंसर बताना है। इसका आंसर है वडोदरा। ओके, तो जैसे कि हमने देखा गुजरात की ये Vadodara district, it has successfully implemented 1000 government schools में इस रेन वाटर हार्वेस्टिंग प्रोजेक्ट को, और ये करते हुए ये इंडिया का जो है पहला डिस्ट्रिक्ट ऐसा बन गया है जिन्होंने सक्सेसफुली इसको इंप्लीमेंट किया है। तो ये इंप्लीमेंट करते हुए इनकी जो गवर्नमेंट है ये करीब 10 करोड़ लीटर ऑफ वाटर जो है, 10 करोड़ लीटर का पानी ये एक साल में बचा कर, बचा सकते हैं, ठीक है। तो they will be now conserving more than 10 crore litres of water in a year. तो ये काफी अच्छा इनिशिएटिव हमने देखा अबाउट दी वडोदरा डिस्ट्रिक्ट। एक और न्यूज हमारे पास है अबाउट गुजरात। यहाँ पे हम देख रहे हैं कि जो रिटायर्ड गुजरात हाईकोर्ट जज है हमारे justice Rajesh Shukla, he has been recently appointed as the fifth Lokayukta of the state by Governor Acharya, Acharya Devvrat. यानी कि, अ, गुजरात के जो नए लोकायुक्त हैं उन्हें अपॉइंट कर लिया गया है और वो है जस्टिस राजेश शुक्ला। ये जो पोजीशन है करीब 2018 से ये वेकेंट थी और रिसेंटली इसे जो है, अ, और रिसेंटली इन्हें जो है अपॉइंट किया गया है। ओके, तो ये दो न्यूज हमने देखी अबाउट गुजरात। अब क्योंकि हम गुजरात की बात कर रहे हैं तो स्टैटिक पार्ट में देखें, इस, अ, स्टैटिक पार्ट में देखें तो ये अपना स्टेटहुड डे मनाते हैं ऑन 1 मई 1960। चीफ मिनिस्टर यहाँ पे है मिस्टर विजय रूपानी, गवर्नर है आचार्य देवव्रत, कैपिटल है गांधीनगर, स्टेट ट्री है बनियान ट्री, एनिमल है एशियाटिक लायन, फ्लावर है मैरीगोल्ड, फ्लेमिंगो बर्ड हो गई। वर्ल्ड, वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स में अगर हम देखें तो चंपानेर और पावागढ़, पावागढ़ का आर्कियोलॉजिकल पार्क यहाँ पे काफी फेमस है। इसके अलावा रानी की वाव है यहाँ पे।
नेचुरल साइट्स में अगर हम देखें तो नाल सरोवर बर्ड सेंचुरी है, ब्लैकबक नेशनल पार्क है, गिर फॉरेस्ट है, मरीन नेशनल पार्क है और कच्छ बायोस्फीयर रिजर्व है। स्पेशली आपको जो है यहाँ पे फोकस करना है, जितनी भी नेचुरल साइट्स आपको बताई जा रही है उसे आपको डेफिनेटली याद रखना है। ओके, तो ये हमने देखा अबाउट गुजरात। अगला सवाल पूछा जा रहा है कि which state has recently started project Platina. तो प्रोजेक्ट प्लेटिना जो है ये स्टार्ट किया गया है by Maharashtra. This project is very important because ये दुनिया का largest plasma therapy trial treatment होने वाला है। ठीक है, यहाँ पे हम बात कर रहे हैं ये दुनिया का लार्जेस्ट प्लाज्मा थेरेपी ट्रायल होने वाला है और ये किया जाने वाला है बाय महाराष्ट्र गवर्नमेंट। ठीक है, तो जितने भी ऐसे कोरोना वायरस के पेशेंट्स हैं जिन्हें काफ़ी ज़्यादा सीवियर सिम्टम्स दिखाई जा रहे हैं तो उनके लिए जो है प्लाज्मा थेरेपी को कंडक्ट किया जाएगा। ओके, तो ये हमने देखा अबाउट महाराष्ट्र। महाराष्ट्र की बात कर रहे हैं तो ये भी अपनी जो है एनिवर्सरी मनाता है ऑन फर्स्ट मई 1960। फर्स्ट मई 1960 यहाँ पे इनके गवर्नर है mister Bhagat Singh Koshyari, chief minister है mister Uddhav Thackeray, state animal है जायंट स्क्विरल, बर्ड है यहाँ पे yellow footed green pigeon, flower है जारुल और ट्री है mango tree. World heritage sites में देखें तो Ajanta Ellora, Elephanta caves, Western Ghats, Chhatrapati Shivaji terminus. Natural sites में देखें तो यह है Indian great bustard sanctuary, Navegaon national park, Sanjay Gandhi national park, Tadoba और पेंच नेशनल पार्क। ये सभी जो नेचुरल साइट्स हैं इन्हें हमें याद रखना है। ओके, तो ये हमने देखा अबाउट महाराष्ट्र। तो हम यहाँ पे बात कर रहे थे अबाउट महाराष्ट्र के द्वारा वर्ल्ड्स लार्जेस्ट प्लाज्मा ट्रायल के बारे में। तो ऐसा ही एक इनिशिएटिव लिया गया है दिल्ली के chief minister mister Arvind Kejriwal के द्वारा। इनके द्वारा प्लाज्मा बैंक सेटअप करने का डिसीजन लिया गया है। ठीक है, तो ये भी एक प्लाज्मा रिलेटेड इनिशिएटिव ले रहे हैं, प्लाज्मा बैंक, और वहां पे हमने देखा था प्रोजेक्ट प्लेटिना, प्रोजेक्ट प्लेटिना। तो इन दोनों के साथ आपको कंफ्यूज नहीं होना है, ये है महाराष्ट्र और ये है दिल्ली। और क्योंकि हम यहाँ दिल्ली की बात कर रहे हैं तो हमारे लेफ्टिनेंट गवर्नर है यहाँ पे mister Anil Baijal, mister Anil Baijal. Recent news की बात करें तो फाइव टी प्लान इनके द्वारा लॉन्च किया गया था, ऑपरेशन शील्ड इनके द्वारा लॉन्च किया गया था, प्लस दुनिया का जो सबसे बड़ा कोविड फैसिलिटी है वो भी दिल्ली में ही सेटअप की जाएगी। ओके, तो ये हमने देखा अबाउट दिल्ली। अगला यहाँ पे स्टेट रिलेटेड सवाल है कि किस स्टेट ने रिसेंटली हमारा घर हमारा विद्यालय अभियान जो है या ये कैंपेन शुरू किया है। तो ये शुरू किया गया है बाय मध्य प्रदेश। ठीक है, नाम से हम इसे समझ रहे हैं हमारा घर हमारा विद्यालय, यानी कि घरों में ही अपने जो है बच्चों को पढ़ाने के लिए घर को ही एक स्कूल बनाने का इनिशिएटिव इनके द्वारा लॉन्च किया गया है। ठीक है, हमारा घर हमारा विद्यालय यानी कि my home my school scheme. इसके अंदर ये जो है क्लासेस ली जाएंगी from 10 A M to 1 P M, एक एक घंटे की ये क्लासेस ली जाएंगी और इसके थ्रू जो है ये कोशिश करेंगे कि सब बच्चे जो है अपने घर में ही एजुकेट हो सके। हमने यहाँ देखा अबाउट मध्य प्रदेश।
मध्य प्रदेश की बात कर रहे हैं तो चीफ मिनिस्टर यहाँ पे है मिस्टर शिवराज सिंह चौहान, गवर्नर यहाँ पे है मिस्टर लालजी टंडन, भोपाल यहाँ की कैपिटल है। स्टेटहुड डे ये मनाते हैं एक नवंबर को। स्टेट एनिमल यहाँ पे है बारासिंगा, बर्ड है Indian paradise fly catcher, tree shala tree और मडोनी लिली जो है यहाँ की फ्लावर है। यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट में देखें तो सांची स्तूपा काफी इंपॉर्टेंट है। और नेचुरल साइट्स देखें तो कान्हा नेशनल पार्क, बांधवगढ़, पेंच और पन्ना। देखिए पेंच से आप कंफ्यूज हो रहे होंगे, लेकिन पेंच जो है ये बॉर्डर लाइन बनाता है, ये महाराष्ट्र और मध्य प्रदेश दोनों में आता है। ठीक है, तो पन्ना, पेंच नेशनल पार्क, कान्हा और बांधवगढ़ ये सभी हमारे इंपॉर्टेंट लोकेशंस हैं इन मध्य प्रदेश। रिसेंट न्यूज की बात करें तो मध्य प्रदेश के द्वारा रोजगार सेतु स्कीम को लॉन्च किया गया था। इसके अलावा फीवर क्लिनिक्स इनके द्वारा लॉन्च किए गए थे। कल हमने डिस्कस किया था कि इनके जो गवर्नर हैं उनकी जगह रिसेंटली आनंदीबेन पटेल को अपॉइंट किया गया है टेम्परेरीली एज द गवर्नर। इसके अलावा देखें तो चरण पादुका स्कीम है, एफआईआर आपके द्वार है। पहला ऐसा स्टेट जिनके द्वारा मिड डे मील राशन दिया जा रहा है वो भी मध्य प्रदेश है। जीवन शक्ति योजना, जीवन अमृत योजना, फिर दीदी व्हीकल सर्विसेज हो गई, या फिर हमारे जो आंगनबाड़ी के वर्कर्स हैं उन्हें कोविड वॉरियर्स के जो है टैग दिया गया था by the Madhya Pradesh government, Covid warriors. Okay, तो ये जो हम सारी न्यूज देख रहे हैं it is related to Madhya Pradesh. अगला सवाल है कि which state has recently started online self certification facility for MSMEs. ठीक है, तो जितने भी हमारे सूक्ष्म, लघु और मध्यम उद्यम होते हैं उनके लिए सेल्फ सर्टिफिकेशन की फैसिलिटी किस स्टेट के द्वारा की गई है? तो ये शुरू किया गया है बाय हिमाचल प्रदेश, जिसे लॉन्च किया गया है शिमला में। देखिए ये जो है इस तरीके का सेल्फ सर्टिफिकेशन से क्या होगा, जल्दी क्लियरेंस दिया जाएगा और इंस्पेक्शन वगैरह की जरूरत नहीं होगी और आपको तुरंत जो है डिपार्टमेंट से क्लियरेंस मिल जाएगी। सेल्फ सर्टिफिकेशन का यही फायदा है और ये किया गया है by Himachal Pradesh for MSME. हम यहाँ हिमाचल प्रदेश की बात कर रहे हैं तो यहाँ के गवर्नर हैं mister Bandaru Dattatreya, chief minister यहाँ पे mister Jairam Thakur. Statehood day ये मनाते हैं 25 जनवरी को। स्टेट एनिमल यहाँ पे है स्नो लेपर्ड, फ्लावर है यहाँ पे common rhododendron. World heritage sites में देखें तो great Himalayan national park important है और कलका शिमला रेलवे। रामसर साइट्स में यहाँ चंद्रताल है, पोंग डैम है और रेणुका लेक भी है। हिमाचल प्रदेश की रीसेंट न्यूज की बात करें तो इनके द्वारा ई संजीवनी ओपीडी लॉन्च किया गया था, जिसमें फ्री ऑनलाइन मेडिकल कंसल्टेशन दी जा रही है। इसके अलावा पंचवटी योजना इन्होंने रिसेंटली लॉन्च की गई थी, की थी। फिर है निगाह ऐप इनके द्वारा किया गया था। प्लस दो हम यहाँ पे फेस्टिवल्स देखते हैं, पहला है फगली, दूसरा है लोसर फेस्टिवल। तो ये दोनों जो है ये काफी इंपॉर्टेंट फेस्टिवल्स है of the Himachal Pradesh government.
अगला सवाल देखिए, यहाँ पे पूछ रहे हैं कि which state has which state's forest department has developed India's first lichen park. तो किस वन विभाग के द्वारा जो है इस पार्क को डेवलप किया गया है? ये डेवलप किया गया है बाय उत्तराखंड। देखिए हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड को साथ में इसलिए रखा गया है, ये हिमाचल प्रदेश है, ये उत्तराखंड है। ओके, तो उत्तराखंड की गवर्नमेंट के द्वारा जो है इस तरीके का इंडिया का पहला लाइकेन पार्क को डेवलप किया गया है in the Pithoragarh district of Uttarakhand. तो लाइकेंस जिसे हम जो है काई भी कह सकते हैं, ये बेस्ट बायो इंडिकेटर्स होते हैं पोल्यूशन लेवल को चेक करने के लिए। ठीक है, तो लाइकेंस बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं हमारे एनवायरनमेंट के लिए और इसीलिए उत्तराखंड की गवर्नमेंट ने इंडिया का पहला लाइकेन पार्क को जो है बनाया है। इंडिया का पहला, अगेन अ फर्स्ट। हमने करीब दो या तीन आज न्यूज़ देखी जहां पे हम फर्स्ट की बात कर रहे थे। ठीक है, उन्हीं में से एक ये था। उत्तराखंड की हम बात कर रहे हैं तो यहाँ के चीफ मिनिस्टर हैं मिस्टर त्रिवेंद्र सिंह रावत, गवर्नर यहाँ पे है बेबी रानी मौर्य, कैपिटल है देहरादून। रिसेंटली गायरसेन को यहाँ की जो है समर कैपिटल को, अ, समर कैपिटल के रूप में अनाउंस किया गया था। स्टेट एनिमल यहाँ पे है अल्पाइन मस्क डियर, फ्लावर है ब्रह्म कमल, हिमालयन मोरल बर्ड है और ट्री है बुरान। नेचुरल साइट्स में देखिए यहाँ पे बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है valley of flowers, Jim Corbett national park, Nanda Devi biosphere reserve और नंदा देवी जो है ये एक तरीके का माउंटेन है जो कि सेकंड हाईएस्ट माउंटेन है उत्तराखंड का। इसके अलावा मसूरी को अगर आप देखें तो उसे क्वीन ऑफ माउंटेन्स भी कहा जाता है। जिम कॉर्बेट की बात करें तो जिम कॉर्बेट जो है ये पहला क्वारंटाइन सेंटर बना था फॉर एनिमल्स, पहला quarantine centre of India for animals. तो दो न्यूज हमने यहाँ उत्तराखंड की ऑलरेडी डिस्कस कर ली। इसके अलावा और न्यूज देखें तो उत्तराखंड के द्वारा ही बायोडाइवर्सिटी पार्क भी खोला गया था और इसके अलावा होप पोर्टल इनके द्वारा लॉन्च किया गया था। प्लस इनके यहाँ पे फूल देई फेस्टिवल भी सेलिब्रेट करते हैं। फूल देई, ये जितने भी फेस्टिवल्स होते हैं स्टेट फेस्टिवल्स बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। उत्तराखंड की गवर्नमेंट ने मुख्यमंत्री स्वरोजगार योजना भी लॉन्च की थी। ओके, तो ये जो हम देख रहे हैं ये सारे इस स्टेट के रिलेटेड न्यूज थे। इसी के साथ हमारा स्टेट सेक्शन यही खत्म होता है। अब आते हैं हम बैंकिंग और फाइनेंशियल अवेयरनेस में। तो इस सेक्शन में हमारे पास एक ही क्वेश्चन है। यहाँ पूछा जा रहा है कि who has recently launched Insta cash, किसके द्वारा इंस्टा कैश लॉन्च किया गया है? तो ये लॉन्च किया गया है बाय इंस्टा मोजो। तो यहाँ हम देख रहे हैं इंस्टा कैश के बारे में, ठीक है। तो ये जो है एक तरीके की वर्किंग कैपिटल प्रोवाइड करना या फिर जो है वर्किंग कैपिटल आप कह सकते हैं दिनचर्या में जो खर्चा लगता है उसे हम वर्किंग कैपिटल बोलते हैं। तो एमएसएमईज को जो इस तरीके का खर्च है उसे अपनी फुलफिल करवाने के लिए इंस्टा मोजो के द्वारा जो है इस स्कीम को लॉन्च किया गया है और इन्होंने इसका नाम रखा है इंस्टा कैश, ठीक है। और ये करीब जो है एक लाख तक की इन्होंने स्कीम लॉन्च की है। इंस्टा कैश को आपको कंफ्यूज नहीं करना है with Insta flexi cash. Insta flexi cash इसे भी रिसेंटली अनाउंस किया गया था, पर ये आईसीआईसीआई के द्वारा किया गया था। सो क्लियर है यहाँ पे कि इंस्टा मोजो ने जो है इंस्टा कैश किया है और Insta flexi cash by ICICI. Insta Mojo की बात करें तो इसकी जो फाउंडर और सीईओ है वो है मिस्टर संपत स्वैन।
तो ये हमने फिनिश किया हमारा बैंकिंग अवेयरनेस। अब हमारे हमारे इंटरनेशनल सेक्शन में। तो इंटरनेशनल सेक्शन में हमसे पहला सवाल पूछा जा रहा है कि कौन सा राज्य 2023 में पहले पर्यटक को अंतरिक्ष की सैर पर ले जाएगा। यहाँ पे हम अंतरिक्ष की बात कर रहे हैं, स्पेस में कोई एक टूरिस्ट को लेके जाया जाएगा बाय विच कंट्री, तो ये ले जाया जाएगा बाय रशिया। ओके, तो रशिया की जो एनर्जी या स्पेस कॉर्पोरेशन है, इन्होंने एक तरीके का कॉन्ट्रैक्ट किया है यूएसए के साथ और उनके साथ मिलके ये 2023 में इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन पे अपनी तरफ से एक टूरिस्ट को वहां पे जो है लेकर जाएंगे 2023 में। ओके, तो ये काफ़ी एक अच्छी अच्छी इंफॉर्मेशन है कि जहाँ पे हम स्पेस टूरिज्म को बढ़ते हुए देख रहे हैं। ओके, तो स्पेस टूरिज्म हम 2023 में सबसे पहली बार विटनेस करेंगे और ये किया जाएगा बाय रशिया। रशिया की हम बात कर रहे हैं तो इसकी कैपिटल है मॉस्को, इसकी कैपिटल है मॉस्को। इसके अलावा यहाँ के प्रेसिडेंट है mister Vladimir Putin, prime minister है यहाँ पे Mikhail Mishustin, mister Mikhail Mishustin. और यहाँ की जो पार्लियामेंट है उसे डूमा कहा जाता है, डूमा। रिसेंट न्यूज की बात करें तो रशिया के द्वारा अर्कतिका एम करके एक सैटेलाइट लॉन्च की गई थी, अर्कतिका एम, ठीक है। तो ये जितना आर्टिक ओशन है या आर्टिक एनवायरनमेंट है उसे स्टडी करने के लिए किया गया था। इसके अलावा रिसेंटली इनके द्वारा सेवेंटी फिफ्थ एनिवर्सरी मनाई जा रही थी for the second world war, ठीक है। तो उसी में हमारी तरफ से हमने ट्रूप्स भी भेजे थे, वहां पे हमारे डिफेंस मिनिस्टर भी गए थे उस सेरेमनी को अटेंड करने के लिए। ओके, तो अर्कटिका एम सेवेंटी फिफ्थ एनिवर्सरी। और इसके अलावा रिसेंटली नॉरल सिटी में, नॉरल सिटी ऑफ रशिया, वहां पे इमरजेंसी लाइक सिचुएशन क्रिएट हो गई थी जब वहां पे जो है डीजल का डिस्चार्ज हो गया था इन अ रिवर। तो वहां पे आपको डाल्डिकिन और अंबरनाया ये दोनों रिवर्स का नाम याद रखना है, ठीक है। सवाल बिल्कुल पूछा जा सकता है कि ये दोनों रिवर्स कहाँ से बिलोंग करती है, तो हमें पता होना चाहिए। और ये सारी इंफॉर्मेशन हमने देखी रशिया के बारे में। अगला देखिए यहाँ सवाल है, काफी इंपॉर्टेंट सवाल है कि किस बैंक ने रिसेंटली 500 मिलियन डॉलर्स जो है अप्रूव किए हैं for strengthening teaching learning and results for states programme. तो स्टार्स प्रोग्राम अगर आप इसे कहें तो स्टार्स प्रोग्राम किसके द्वारा जो है अप्रूव किया गया है? ये अप्रूव किया गया है by World Bank. World Bank ने 500 मिलियन डॉलर्स इस प्रोग्राम के लिए जो है अप्रूव किए हैं। ये प्रोग्राम क्वालिटी और गवर्नेंस को इंप्रूव करने वाला है हमारे एजुकेशन सिस्टम में, ठीक है। तो जितनी क्वालिटी और जितना गवर्नेंस हम इंप्रूव करेंगे हमारे एजुकेशन सिस्टम में उतना बेहतर होगा, और उसी के लिए वर्ल्ड बैंक के द्वारा ये लोन दिया गया है। ये करीब सिक्स स्टेट्स में इसे जो है लागू करने वाले हैं, हिमाचल, केरला, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, उड़ीसा और राजस्थान, इन सभी जगहों पे इसे जो है लागू करने वाले हैं। वर्ल्ड बैंक की हम बात कर रहे हैं तो इसे एस्टैब्लिश किया गया था 1944 में। ये हेडक्वार्टर है वॉशिंगटन डीसी में और करंटली इसके प्रेसिडेंट है mister David Malpass, mister David Malpass. और करंटली इसके चीफ इकोनॉमिस्ट है mister Carmen Reinhart, Carmen Reinhart, और इन्हें रिसेंटली ही अपॉइंट किया गया था। ओके, तो ये हमने देखा अबाउट वर्ल्ड बैंक।
अगला सवाल काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि इंडिया ने रिसेंटली पहला जॉइंट हाइडल प्रोजेक्ट लॉन्च किया है किस कंट्री के साथ? तो ये हमने किया है विथ भूटान। देखिए हम यहाँ पे बात कर रहे हैं कि 600 मेगावाट का जो है Kholongchhu joint venture hydro electric project हम लॉन्च करने वाले हैं भूटान में, ठीक है, यानी कि खोलोंगचू संयुक्त उद्यम पन बिजली परियोजना किसके साथ? भूटान के साथ, ठीक है। तो इस तरीके का पैक्ट हमने साइन किया है जिसे कंप्लीट किया जाएगा 2025 तक। भूटान जैसे कि आप देख सकते हैं ये हमारी नेबरिंग कंट्री है, इसकी कैपिटल है थिम्फू, प्राइम मिनिस्टर यहाँ पे है मिस्टर लोटे शेरिंग और करेंसी है यहाँ पे नगलत्रम, भूटानीज नगलत्रम, ठीक है। तो इतना हमें याद रखना है अबाउट भूटान। एंड ये हमने देखा about the recent first joint electricity project in Bhutan. अगला यहाँ अगला यहाँ पे क्वेश्चन पूछ रहे हैं अबाउट अ प्रेसिडेंशियल इलेक्शन। तो पूछ रहे हैं कि mister Lazarus Chakwera, he has recently won the presidential election of which country? तो he is now the new president of Malawi. Malawi के ये जो है नए प्रेसिडेंट है लाजारुस चाकवेरा की हम बात कर रहे हैं, ये नए प्रेसिडेंट है मालावी के। मालावी आप यहाँ देख सकते हैं, ये ये है हमारी मालावी, ये एक अफ्रीकन कंट्री है, ठीक है। इन्होंने पीटर मुथारिका को बीट किया है। मालावी की बात करें तो यहाँ की कैपिटल है लिलोंगवे, करेंसी यहाँ पे है मालावियन क्वाचा, मालावियन क्वाचा। तो ये हमने देखा अबाउट लाजारुस चाकवेरा। और ऐसा ही एक रीसेंट इलेक्शन हुआ है इन आयरलैंड और यहाँ पे Michael Martin, he has recently been elected as Ireland's new prime minister. पीछे हमने देखा मालावी के नए प्रेसिडेंट के बारे में, ठीक है। यहाँ पे देख रहे हैं हम आयरलैंड के बारे में। आयरलैंड का जो कैपिटल है वो है डबलिन और करेंसी है यहाँ पे यूरो। तो दो हमने यहाँ पे देखे, पहले हमने देखा अबाउट लाजारुस चाकवेरा, ये मालावी की बात कर रहे थे। मालावी की बात करें तो रिसेंटली एग्जिम बैंक ने 216 मिलियन का लाइन ऑफ क्रेडिट भी जो है दिया था टू मालावियन गवर्नमेंट, तो ये भी हमें याद रखना है। ओके, तो लाजारुस चाकवेरा एंड फिर हमने देखा अबाउट माइकल मार्टिन। तो आखिरी हमारे इस सेक्शन से सवाल है कि किस कंट्री ने रिसेंटली कोविड नाइनटीन वेलनेस ऐप को लॉन्च किया है फॉर प्लेयर्स? तो ये किया गया है by Bangladesh. So to be more precise, Bangladesh की जो क्रिकेट बोर्ड है उनके द्वारा इस ऐप को लॉन्च किया गया है ताकि जितने भी इनके प्लेयर्स हैं उनकी मेंटल हेल्थ और मेंटल वेलबींग को जो है वो ट्रैक कर सके। तो कोविड नाइनटीन वेलनेस ऐप, ऐसा ही एक ऐप इन्होंने रिसेंटली लॉन्च किया था जिसका नाम है कोरोना ट्रेसर बीडी, बीडी यानी कि बांग्लादेश। तो कोरोना ट्रेसर बीडी लॉन्च किया गया था बाय बांग्लादेश और ये कॉन्टैक्ट ट्रेसिंग ऐप था। बांग्लादेश की हम बात करें तो यहाँ की कैपिटल है ढाका, प्राइम मिनिस्टर यहाँ पे है शेख हसीना।
ओके, तो ये हमने देखा अबाउट बांग्लादेश। अब हमारे लास्ट सेकंड सेक्शन में आ गए हैं जो कि है अवार्ड्स का। तो इस सेक्शन में हमारे पास दो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं। सबसे पहला यहाँ पूछा जा रहा है कि who has been conferred with the first professor P C Mahalanobis award for life time achievements. तो ये अवार्ड दिया गया है टू मिस्टर चक्रवर्ती रंगराजन। ठीक है, मिस्टर रंगराजन जो है ये हमारे आरबीआई के फॉर्मर गवर्नर रह चुके हैं। ठीक है, तो इनके लिए जो है इन्हें जो है पहला पीसी महालनोबिस अवार्ड दिया गया है। Again a first that we are discussing. तो जितने भी हमने फर्स्ट डिस्कस किए हैं वो सभी आपको याद रखने हैं। ओके, तो पीसी महालनोबिस अवार्ड रिसेंटली हमने 29 जून को ऑब्जर्व किया था national statistics day. National statistics day वो मनाया जाता है on the birth anniversary of PC Mahalanobis. ठीक है, तो on professor PC Mahalanobis day ये दिन हम मनाते हैं और उन्हीं को रिमेंबर करते हुए ये अवार्ड भी जो है ऑर्गेनाइज किया गया है। और इसके पहले जो रेसिपेंट है वो है mister Chakravarti Rangarajan. This award has been given by the ministry of statistics and programme. तो इनके द्वारा इस अवार्ड को दिया गया है। तो यहाँ आपको दो तीन पॉइंट्स देखने हैं, mister Chakravarti Rangarajan, this Mahalanobis award, और फिर आपको किस मिनिस्ट्री के द्वारा दिया गया है वो भी देखना है। अगला यहाँ पे न्यूज है about pop star Beyonce. Beyonce she has recently been honoured with BET 2020 humanitarian award. ठीक है, तो BET 2020 अवार्ड इन्हें जो है दिया गया है, दिया गया है फॉर अ फिलेंथ्रोपिक वर्क। तो ये काफी ज्यादा ह्यूमैनिटेरियन वर्क करती है, इस वजह से इन्हें ये अवार्ड दिया गया है। ओके, तो ये जो अवार्ड है ये एक अमेरिकन अवार्ड है जो कि अफ्रीकन अमेरिकन को दिया जाता है। इसे 2001 में एस्टैब्लिश किया गया था। और सर यहाँ पे क्वेश्चन पूछा जाए कि ये अवार्ड किस ईयर में एस्टैब्लिश किया गया था, आपको कंफ्यूज करने के लिए ईयर्स यहाँ पे डाल सकते हैं, पर आपको पता होना चाहिए कि 2020 में इसे इंस्टीट्यूट किया गया है। ओके, तो 2020 में इसे लॉन्च किया गया है। और यहाँ हमने देखा BET 2020 humanitarian award के बारे में। लास्ट अब हम फाइनली हमारे सेक्शन में आ गए हैं ऑफ इंपॉर्टेंट डेज। तो इंपॉर्टेंट डेज में सबसे पहला सवाल पूछा जा रहा है कि when is the international day of parliamentarism observed, यानी कि अंतर्राष्ट्रीय संसद दिवस हम किस दिन मनाते हैं। तो ये मनाया जाता है 30 जून को, यानी कि थर्टी ऑफ जून को हम संसदवाद का अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाते हैं। ठीक है, तो वर्ल्ड वाइड जितने भी हमारे पार्लियामेंट्स होते हैं उनको हम उनकी इंपॉर्टेंस को रिस्पेक्ट करते हुए इस दिन को मनाते हैं। इसे 2018 से मनाया जा रहा है, ऑब्जर्व किया जा रहा है by United Nations General Assembly. Okay, तो ये हमने देखा थर्टी जून। थर्टी जून से ही रिलेटेड हमारे पास है इंटरनेशनल एस्टेरॉयड डे, यानी कि अंतर्राष्ट्रीय क्षुद्र ग्रह दिवस। ये भी 30 जून को मनाया जाता है। To remember the Sunkuya impact over Siberian Russian and Federation. देखिए यहाँ पे 1908 में एक तरीके का एस्टेरॉयड यहाँ पे गिरा था जिस वजह से काफी नुकसान हुआ था। ठीक है, तो 1908 में ही हुआ था, पर 2016 में यूनाइटेड नेशंस जनरल असेंबली ने इस दिन को जो है ऑब्जर्व किया है ताकि लोगों तक हम ये बात पहुंचा सके कि एस्टेरॉयड का इम्पैक्ट कितना हमारे लिए जो है कितना नुकसानदेह हो सकता है और क्यों हमें इस चीज़ के लिए अवेयर रहना ज़रूरी है। ओके, अगला हमारे पास सवाल है कि when is GST day observed. तो जीएसटी डे हम मनाते हैं 1 जुलाई को, फर्स्ट ऑफ जुलाई को जीएसटी डे मनाया जाता है। फर्स्ट जुलाई 2020 को अगर हम देखें तो इसकी थर्ड एनिवर्सरी मनाई जा रही है। ये सवाल आपसे बिल्कुल पूछा जा सकता है। तो इस साल हम इसकी कितने नंबर की एनिवर्सरी मना रहे हैं? तो थर्ड एनिवर्सरी। तो पहला जीएसटी डे जो है ये 1 जुलाई 2018 को मनाया गया था और तब से लेकर अब हम इस दिन को मना रहे हैं। तो जीएसटी यानी कि goods and services tax day. 1 जुलाई हमने देखा तो 1 जुलाई को फिर से हम नेशनल डॉक्टर्स डे मनाते हैं। जितने भी हमारे डॉक्टर्स हैं उन्हें हम रिस्पेक्ट प्रोवाइड करते हैं, उनकी इंपॉर्टेंस को हम देखते हुए 1 जुलाई को नेशनल डॉक्टर्स डे मनाते हैं। इसे 1 जुलाई को मनाया जाता है और इस साल की इसकी थीम है lessen the mortality of COVID nineteen. पहली बार इस दिन को मनाया गया था जुलाई 1991 में और इस, इस दिन को ऑब्जर्व किया जाता है on the death anniversary of doctor Bidhan Chandra Roy. ये एक काफ़ी फेमस डॉक्टर थे ऑफ वेस्ट बंगाल। तो वेस्ट बंगाल की गवर्नमेंट इस दिन पर उन्होंने रिसेंटली जो है स्टेट हॉलीडे भी डिक्लेयर किया है। ठीक है, तो ये हमने वेस्ट बंगाल को भी डिस्कस कर लिया। अगर सवाल पूछा जाए कि किस गवर्नमेंट ने रिसेंटली नेशनल डॉक्टर्स डे के दिन स्टेट हॉलीडे डिक्लेयर किया है, तो आपको पता होना चाहिए वो है वेस्ट बंगाल। तो ये हमने आज 4 डेज यहाँ पर डिस्कस किए, national doctors day, GST day, फिर हमने देखा asteroid day, international asteroid day और इंटरनेशनल डे ऑफ पार्लियामेंटेरिज्म। तो इसी के साथ हमारा आज का सेशन फाइनली यहाँ खत्म होता है। लास्ट सेशन में आपसे सवाल पूछा गया था कि which station has been renamed as rainbow station. तो नोएडा का जो सेक्टर 50 का स्टेशन है उसे रेनबो स्टेशन के नाम पे जो है डिक्लेयर किया गया था। इसे किया गया था ताकि ट्रांसजेंडर कम्युनिटी जो है उन्हें हम रिप्रेजेंटेशन प्रोवाइड कर सकें। ओके, तो रेनबो स्टेशन हमने डिस्कस किया। अब आज का आपका सवाल है कि वर्ल्ड कराटे फेडरेशन जो है, वर्ल्ड कराटे फेडरेशन, इन्होंने रिसेंटली किस कराटे एसोसिएशन को डी रिकॉग्नाइज किया है? किस कराटे एसोसिएशन को डी रिकॉग्नाइज किया है, यानी किस कंट्री के? तो ये रहे आपके ऑप्शंस। जरूर इस क्वेश्चन का आंसर दीजिए। Do let me know in the comment section below. Alright, so with that it's wrap for today's session. If you really like today's session, please don't forget to give it a like, share and subscribe. Also, अगर आप इस सेशन के पीडीएफ को डाउनलोड करना चाहते हैं तो वो आप हमारे टेलीग्राम चैनल से कर सकते हैं। So thank you so much for watching and I shall see you in the next one.